नमस्कार, स्वागत है आपका आज के ताज़ा और बड़ी समाचारों में। तो चलिए बात करते हैं खबरों को एक एक करके। अगर इससे पहले कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि सभी प्रकार के लेटेस्ट न्यूज़ की जानकारी मिलती रहे। राम मंदिर भूमि पूजन के मुहूर्त पर उठे सवाल, शंकराचार्य ने 5 अगस्त को बताया अशुभ घड़ी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि अयोध्या में भव्य राम मंदिर निर्माण के लिए भूमि पूजन की तिथि 5 अगस्त को तय की गई है। देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi भूमि पूजन करेंगे। हालांकि अब इस मुहूर्त को लेकर सवाल उठ रहे हैं। शंकराचार्य स्वरूपानंद सरस्वती ने 5 अगस्त की तिथि को अशुभ घड़ी करार दिया है। न्यूज एजेंसी एएनआई से बातचीत करने के दौरान शंकराचार्य स्वरूपानंद सरस्वती ने कहा कि हमें कोई पद नहीं चाहिए और न ही हम राम मंदिर के ट्रस्टी बनना चाहते हैं। हम केवल यह कहना चाहते हैं कि मंदिर का निर्माण ठीक ढंग से हो और आधारशिला सही समय पर रखी जाए। अभी जो तिथि तय की गई है वह अशुभ घड़ी है। इंडियन एयरफोर्स को मिलेगी मारक हैमर मिसाइलें, 60 किलोमीटर की रेंज में दुश्मन होगा ध्वस्त। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि गलवान घाटी में चीन के बीच बढ़ रहे गतिरोध को लेकर भारत अपनी सैन्य ताकत को और मजबूत करने में जुटा है। 29 जुलाई को राफेल विमान की पहली खेप फ्रांस से भारत पहुंचने वाली है। इस बीच यह भी खबर आई है कि भारतीय वायुसेना राफेल लड़ाकू विमान को फ्रांसीसी मिसाइल हैमर से लैस करने की तैयारी में है। ऐसा करने से राफेल की मारक क्षमता में और वृद्धि हो जाएगी। Narendra Modi सरकार की ओर से सशस्त्र बलों को दी गई खरीदारी की आपातकालीन शक्तियों के तहत हैमर मिसाइलों का भी ऑर्डर दिया गया है। यह ऊंचाई वाले इलाकों में 60 किलोमीटर और निचले इलाकों में 15 किलोमीटर तक मार करने में सक्षम है। कर्मचारियों को बिना सैलरी के 5 साल तक छुट्टी पर भेजने की स्कीम को एयर इंडिया की मंजूरी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि एयर इंडिया ने अपने कर्मचारियों को बिना वेतन की छुट्टी पर भेजने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस स्कीम में एयर इंडिया अपने कर्मचारियों को 6 महीने से 2 साल तक के लिए बिना भुगतान के छुट्टी पर भेज सकती हैं और कंपनी चाहे तो इसे 5 साल तक के लिए भी बढ़ाया जा सकता है। एयर इंडिया ने इसे लेकर एक कमेटी का गठन भी किया है जो उन कर्मचारियों का नाम देगी जिनको बिना वेतन छुट्टी पर भेजा जाएगा। कोरोना लॉकडाउन के बाद से एयर इंडिया के कर्मचारियों पर लगातार मार पड़ रही है। हाल ही में कंपनी ने अपने कर्मचारियों के भत्ते में 20 से 50 फीसदी तक कटौती का ऐलान किया है। एयर इंडिया दफ्तर के आदेश के मुताबिक संशोधित भत्ते इस साल 1 अप्रैल से प्रभावी होंगे। इस आदेश में यह भी कहा गया है कि पायलटों के फ्लाइंग अलाउंस उनके वास्तविक उड़ान के घंटों के आधार पर महीने के हिसाब दिए जाएंगे।
देश के इन राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी, आंधी तूफान के भी आसार। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि असम और बिहार में मानसूनी बारिश कहर बनकर टूट रही हैं। दोनों राज्यों में लगातार हो रही भारी बारिश के कारण नदियां उफान पर हैं और बाढ़ के चलते हालात बेकाबू हो रहे हैं। असम में तो हालात इस कदर खराब है कि राज्य के 26 जिले इस समय बाढ़ की चपेट में हैं और लाखों लोग प्रभावित हैं। कुछ ऐसा ही हाल बिहार का भी है, जहां लोगों के लिए कोरोना के साथ साथ बाढ़ भी आफत बन रही है। इस बीच भारतीय मौसम विभाग ने देश के इन राज्यों में अगले दो दिनों के लिए भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग का कहना है कि भारी बारिश के साथ साथ इन राज्यों में आंधी तूफान की भी आशंका बनी हुई है। चीन को लेकर भारत की दो टूक, एलएसी में एक तरफा बदलाव कतई बर्दाश्त नहीं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि भारत ने चीन से कड़े शब्दों में कहा है कि एलएसी में एक तरफा बदलाव कतई बर्दाश्त नहीं होगा। विदेश मंत्रालय ने गुरुवार को कहा कि एलएसी को लेकर हमने अपनी स्थिति स्पष्ट कर दी है, हम शांति चाहते हैं। उन्नीस सौ तिरानवे के बाद कई समझौते हुए, लेकिन चीन के सैनिकों ने समझौते का उल्लंघन किया। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अनुराग श्रीवास्तव ने कहा कि एलएसी को बदलने के प्रयासों को हम स्वीकार नहीं करेंगे। शांति की बहाली के लिए प्रयास जारी हैं। हमने राजनयिक और सैन्य स्तर पर इस्तेमाल किया। शांति द्विपक्षीय संबंध का आधार है। अनुराग श्रीवास्तव ने कहा कि हमने यह भी स्पष्ट किया है कि भारत एलएसी का सम्मान करने के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। हम एलएसी में एक तरफा बदलाव कतई स्वीकार नहीं करेंगे। भारत में पिछले 24 घंटों में सामने आए सबसे ज़्यादा 45,720 नए कोविड 19 के मामले, एक हज़ार एक सौ उनतीस की मौत। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों की रफ्तार रोजाना बढ़ती जा रही है। भारत में बीते 24 घंटे के भीतर सबसे अधिक 45,000 से ज़्यादा मामले सामने आए हैं। यह आंकड़ा अब तक का सर्वाधिक है। इसके साथ ही अब देश में कुल दर्ज मामलों की संख्या 12 लाख के पार हो गई है। इतना ही नहीं, पिछले 24 घंटों में सबसे ज़्यादा एक हज़ार एक सौ उनतीस लोगों की मौत भी हुई है। इसी के साथ अब तक कुल हुई मौतों का आंकड़ा उनतीस हज़ार आठ सौ इकसठ पर पहुंच गया है। चिंताजनक की बात यह है कि अगर यही रफ्तार रही तो 12 से 13 लाख के आंकड़े पार करने में सिर्फ दो दिन लगेंगे और हम शनिवार यानी 25 जुलाई को 13 लाख का आंकड़ा पार कर चुके होंगे।